हेलो दोस्तों, welcome to flying civic. आज के वीडियो में अराउंड फोर टू फाइव stocks के बारे में बात करेंगे जो अभी भी अपने बाइंग लेवल पे नज़र आते हैं, इवन वो अपने Support पे है एंड यहाँ से काफ़ी अच्छी तेज़ी उन Stocks में देखने को मिल सकती है। जैसे कि आपको पता है सेंसेक्स एंड निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। ये निफ्टी का चार्ट स्क्रीन पे है एंड जो ये लाइन दिख रही है ब्लू लाइन जो अराउंड 18,612 के आसपास ड्रॉ करी हुई है, ये निफ्टी का प्रीवियस ऑल टाइम हाई था, उसको क्रॉस करके निफ्टी अपने नए ऑल टाइम हाई पे करंटली ट्रेड कर रहा है। एंड करंटली हो सकता है आपका जो पोर्टफोलियो है अपने ऑल टाइम हाई के रिटर्न पे नज़र नहीं आ रहा हो। जैसे अगर मेरे पोर्टफोलियो का मैं एग्जांपल दूं तो मेरा पोर्टफोलियो अक्टूबर 2021 या जनवरी 2022 की बात करें तो उस टाइम अराउंड 55% एब्सोल्यूट प्रॉफिट पे था, 55% का नेट प्रॉफिट नज़र आ रहा था पोर्टफोलियो लेवल पे, जो करंटली अराउंड 27% का प्रॉफिट नज़र आ रहा है। तो हो सकता है आपका आपका पोर्टफोलियो भी अभी तक उतने प्रॉफिट में नहीं हो जितना जनवरी 2022 या अक्टूबर 2021 के समय था। तो कोई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काफ़ी अच्छे फंडामेंटल फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है जो अभी भी अपने ऑल टाइम हाई पे नहीं पहुंचे हैं एंड हो सकता है वो Stocks आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा हो। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि आपका portfolio all time high return पे नहीं है। करंटली कुछ ऐसे Stocks हैं जिनको आप ध्यान में रख सकते हैं अपने बाइंग के लिए एंड वो Stocks फंडामेंटली तो स्ट्रांग है ही, उनके टेक्निकल्स के बारे में बात करेंगे कि क्यों करंटली वो अपने बाइंग लेवल पे नज़र आते हैं। तो सबसे पहले स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो वो है इंडिया की सबसे बड़ी प्राइवेट सेक्टर बैंक जिसका नाम है H D F C bank. इसके अगर पी रेशियो की बात करूं तो करंटली ये स्टॉक अपने स्टॉक के पी की अगर मैं बात करूं तो 21.5 के पी पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ऑल टाइम हाई इसका ब्लू लाइन से मैंने ड्रॉ कर रखा है, अराउंड 1722 का था। करंटली ये स्टॉक अराउंड 1619 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। इस स्टॉक में इस वजह से वैल्यू दिखती है, आप स्क्रीनर डॉट कॉम पे जाएंगे, इसके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखेंगे एंड देखेंगे कि कभी किसी भी ईयर में इनका जो नेट सेल है वो पिछले ईयर से कम गई है क्या, नेट प्रॉफिट जो है कभी भी अपने पिछले ईयर के नेट प्रॉफिट से कम गया है क्या। ये दोनों चीज़ें आप चेक करेंगे, ऑटोमेटिकली आपका कॉन्फिडेंस इस स्टॉक में इंक्रीज होगा। साथ ही साथ इस स्टॉक के बारे में एक और हिस्ट्री है, जैसे कि जब भी इस स्टॉक ने 2004 से लेके अभी तक का डेटा है, इस पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट को मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी इस वीडियो को जब तक ये वीडियो पोस्ट होगा मैं शेयर कर दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल पे जाके आप देख सकते हैं कि जब जब इस स्टॉक ने किसी भी एक पर्टिकुलर ईयर के अंदर सिंगल डिजिट में रिटर्न दिया है या नेगेटिव रिटर्न दिया है तो उससे अगले साल इस स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं। सेम सिचुएशन करंट ईयर में भी देखने को मिल रही है। जो मैं स्क्रीनशॉट टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगा वो 2004 से लेके 2021 तक के रिटर्न का डेटा दिखाएगा, जिससे आपको इजीली ये चीज़ समझ में आएगी। एंड अगर इसकी मैं बात करूं तो ये रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर बात करें तो 16.6 का रिटर्न ऑन इक्विटी जनरेट करती है। पिछले 10 ईयर्स का भी डेटा देखेंगे तो वो 16.6 से ऊपर का ही नजर आएगा। तो करंटली अपने पीई के अकॉर्डिंग ये स्टॉक सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है एंड मार्केट शेयर जिस तरीके से ये बैंक गेन कर रही है एंड अभी तक निफ्टी के ऑल टाइम हाई के बावजूद ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे नहीं पहुंचा है, ये अपने ऑल टाइम हाई पे भी पहुंचेगा एंड वहां से भी अच्छे रिटर्न देगा। करंटली ये स्टॉक बाइंग लेवल पे नजर आता है। सेकंड स्टॉक की मैं बात करूं तो वो है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस के स्टॉक के अंदर भी आप देखेंगे कि ये स्टॉक भी अभी अपने ऑल टाइम हाई पे नहीं है। जो ब्लू लाइन है इसके ऑल टाइम हाई के दिखाती है जो अराउंड 8000 के आसपास नजर आता है। करंटली ये स्टॉक अपने 200 डेज मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। 200 डेज मूविंग एवरेज यानी कि पिछले 8 मंथ की जो एवरेज प्राइस है उसी पे ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। एंड यहाँ से इस स्टॉक में भी काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। एंड इस स्टॉक के केस में भी आप देख सकते हैं कि ये रिटर्न ऑन इक्विटी जो है अराउंड 17.5% की रिटर्न ऑन इक्विटी दर्शाता है। एंड अगर इसके 3 ईयर के सेल्स ग्रोथ की बात करें तो वो अराउंड 20% की है एंड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो वो अराउंड ट्वेंटी, 20.8% की है। तो दोनों ही तरीके से ये स्टॉक भी काफ़ी अच्छे तरीके से अपने बिजनेस को कर रहा है, बट करंटली अपने 200 डेज मूविंग एवरेज को एज ए सपोर्ट ट्रीट कर रहा है एंड उसके आसपास ही ट्रेड कर रहा है। ये लेवल इस स्टॉक में काफ़ी अच्छे बाइंग लेवल हो सकते हैं। जैसे कि हमने पहले डिस्कस किए थे एल टी टी एस आज के दिन में ही अराउंड 10% से ऊपर था एंड हमने इन्फोसिस को भी डिस्कस किया था, वो स्टॉक अपने उन लेवल से काफ़ी अच्छे गेन भी किए हैं। जैसे एल टी आई माइंडट्री को भी हमने डिस्कस किया था, वो भी काफ़ी अच्छा गेन किया है अपने नीचे के हाई से। तो इस तरीके से बजाज फाइनेंस भी करंट लेवल पे काफ़ी अच्छा नज़र आता है for buying purpose. Next stock की अगर मैं बात करूं तो वो है डी मार्ट। डी मार्ट के भी चार्ट को देख लेते हैं। ये जो सारे ही स्टॉक मैं आज के वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ फंडामेंटली तो स्ट्रांग है ही, बट अपनी करंटली अपने जो हाई है वहाँ से काफ़ी डाउन पे अवेलेबल है एंड इवन अपने सपोर्ट पे ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस स्टॉक की मैं बात करूं तो डी मार्ट भी करंटली अपने 200 डेज मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। इससे ऊपर क्लोजिंग देने के बाद इस स्टॉक में भी काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। अगर इसके ऑल टाइम हाई की मैं बात करूं तो वो काफ़ी ऊपर आपको नजर आएगा। अगर उसको ड्रॉ कर लिया जाए तो वो बैठेगा अराउंड 5890 के आसपास। तो वहाँ से स्टॉक करंटली काफ़ी अभी डाउन आपको नजर आएगा। अगर उसे मेजर किया जाए परसेंटेज बेसिस पे तो आप देखेंगे कि परसेंटेज बेसिस पे जो डीमार्ट का स्टॉक है इवन फंडामेंटली स्ट्रांग होने के बावजूद अराउंड 31% के डिस्काउंट पे करंटली अवेलेबल है, जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे नजर आ रहा है। तो ये वो स्टॉक है जिनको करंटली अभी आप बाय कर सकते हैं, ना कि जो स्टॉक ऑलरेडी अप हो गए हैं उनके पीछे भागने से अच्छा है कि इन Stocks को धीरे धीरे एक्यूमुलेट किया जाए। नेक्स्ट स्टॉक की मैं बात करूं तो वो है L T I, L N T Infotech. इस स्टॉक को पहले भी हमने डिस्कस किया है, उन लेवल से ये स्टॉक तो ऊपर आया ही है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखेंगे कि ये स्टॉक भी अपने 200 डेज मूविंग एवरेज के आसपास काफ़ी अच्छा समय बिताने के बाद यहाँ से अप मूव दिखाने की तैयारी में है। एंड 200 डेज मूविंग एवरेज से आज की कैंडल ऊपर ही क्लोज हुई है, तो वो भी इसके अंदर शॉर्ट टर्म के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी लेके आएगा। अगर इस रेक्टेंगल को रिमूव किया जाए एंड इसमें एक चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, उसको ड्रॉ किया जाए तो आप देखेंगे कि जो ये एक नेकलाइन के रूप में ट्रीट होगी एंड यहाँ से अगर इसको ड्रॉ किया जाए तो आप देखेंगे कि एक कप का फॉर्मेशन हो रहा है, देन एक हैंडल का फॉर्मेशन हुआ एंड उसके बाद एक फॉल्स ब्रेकआउट भी आया, देन उसके बाद स्टॉक वापस नीचे आया एंड फिर से एक छोटा हैंडल बनता है जो कि इस कप विद हैंडल पैटर्न को एक complex cup with handle pattern बनाता है, जिसकी प्रोबेबिलिटी और अच्छी हो जाती है जब इस टाइप के पैटर्न बनते हैं। अब इसके लोअर लेवल को यहाँ मार्क किया जाए एंड इसकी डेप्थ को कैलकुलेट किया जाए तो वो रिटर्न इसमें काफ़ी जल्दी आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल सकते हैं। जो कंपनीज फंडामेंटली स्ट्रांग होती है एंड उसमें अगर इस टाइप के चार्ट पैटर्न बनते हैं तो वो रिजल्ट काफ़ी तेज़ी से आते हुए देखने को मिलते हैं। तो 25% की अपसाइड तो टेक्निकल पैटर्न के अकॉर्डिंग ही इसमें देखने को मिल रही है, बट ये स्टॉक अगर देखें तो अपने ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक भी काफ़ी अच्छे डाउन साइड पे अवेलेबल है, तो वो रिटर्न भी इस स्टॉक में आते हुए नजर आएंगे। अगर उसको मेजर कर लिया जाए तो जो अपसाइड नज़र आती है करंट लेवल से, जो ऑल टाइम हाई तक अगर ये स्टॉक जाता है तो अराउंड 51% की अपसाइड नज़र आती है। इसके 51% की अपसाइड में अगर एक साल का टाइम भी लगता है तो आई डोंट थिंक कि वो आपके लिए एक गलत सौदा साबित होगा। तो ये चार Stocks हैं जो करंटली काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं। तो चारों ही स्टॉक जो है लार्ज कैप कैटेगरी के स्टॉक हैं, इस वजह से इनको आज के वीडियो में डिस्कस किया गया है। Thank you for watching this video and इसी टाइप के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।